आज हम पैरेलल रेजोनेंस सर्किट को पढ़ेंगे। इसमें क्या होगा, हमारे पास आप देख सकते हैं एक इंडक्टर है जिसकी इंडक्टेंस को हमने कैपिटल L से ज़ाहिर किया है, एक कैपेसिटर है जिसकी कैपेसिटेंस को हमने कैपिटल C से ज़ाहिर किया है और सोर्स वोल्टेज को V से रिप्रेजेंट किया है। अब क्या होता है, इस वोल्टेज की वजह से इस ब्रांच में करंट जाता है और इस ब्रांच में करंट जाता है, जिसे हम ब्रांच करंट कहते हैं। तो जो इंडक्टर की तरफ करंट जाएगा उसे हम IL कह देंगे और जो कैपेसिटर की तरफ करंट जाएगा उसे हम IC कह देंगे। अब ये जो हमारा इंडक्टर है, इसकी इंडक्टेंस को हमने कैपिटल L से ज़ाहिर किया है, लेकिन इसकी रेजिस्टेंस आइडियली तो ज़ीरो होनी चाहिए, लेकिन ज़ीरो रेजिस्टेंस नहीं होती, बट नेग्लिजिबली स्मॉल होती है, बहुत थोड़ी होती है। दूसरी बात हमें मालूम है कि capacitor always draws a leading current. Capacitor में करंट लीड करता है, वोल्टेज लैग करता है, जबकि कोयल में इसकी अपोजिट होता है, वहाँ पर कोयल लैगिंग करंट ड्रॉ करता है। तो रेजोनेंस पर क्या होगा, हम रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी को ओमेगा नॉट कह देते हैं। इस फ्रिक्वेंसी पर जो इंडक्टिव रिएक्टेंस है
अगर ये लेक्चर आप कंप्लीटली देखना चाहते हैं और इसके साथ साथ बेशुमार MCQs, उनके आंसर्स और एक्सप्लेनेशंस भी हासिल करना चाहते हैं एंड that all free, तो अभी गूगल प्ले स्टोर पे जाइए एंड लिखिए hippo e-learning program. हमारी ऐप डाउनलोड कीजिए। ना सिर्फ इसे खुद यूज़ कीजिए बल्कि अपने दोस्त एंड क्लास फेलोज़ को भी रेकमेंड कीजिए।